क्या सात साल की सजा वाले अपराधों के लिए एक पुलिस ऑफिसर को एक आरोपी को सीआरपीसी के सेक्शन 41 ए के तहत नोटिस जारी करना जरूरी है या फिर नहीं? तेलंगाना हाई कोर्ट ने इसी मामले में अपना एक अहम फैसला सुनाया। केस का टाइटल है A Kaluram versus state of Telangana case. Telangana high court ने हाल ही में अपने एक अहम फैसले में पुलिस को सीआरपीसी के सेक्शन 41 ए के नोटिस जारी करने की ज़रूरत का पालन करने का आदेश दिया है, क्योंकि अपराध में सजा सात साल की है। अगर हम सीआरपीसी के सेक्शन 41 ए की बात करें तो नोटिस उन मामलों में पुलिस द्वारा आरोपी को दिया जाता है जिसमें सात साल की सजा होती है। ये नोटिस सीधे तौर पर पुलिस ऑफिसर के सामने पेश होने की सूचना होती है और ये ऐसे मामले होते हैं जहां पर आरोपी को गिरफ्तार करने की ज़रूरत नहीं होती और ये बेलेबल ऑफेंस होते हैं। इस मामले में सीआरपीसी के सेक्शन 438 ए के तहत याचिका दायर की गई थी, जिसमें आईपीसी के सेक्शन 354 बी और आईपीसी के सेक्शन 506 के तहत मामले दर्ज किए गए थे और गिरफ्तारी से पहले जमानत मांगी गई थी। इस मामले में याचिकाकर्ता पति पत्नी हैं जो कि एक दुकान के किराएदार हैं और शिकायतकर्ता मालिक की बहू है। याचिकाकर्ता ने कहा कि बहू पति की मौत के बाद दुकान अपने नाम कराना चाहती थी और सास ससुर को परेशान भी करती थी और सास ससुर ने भी अपनी बहू के खिलाफ शिकायतें दर्ज करवाई थी। याचिकाकर्ता ने कहा कि वो केवल सूट प्रॉपर्टी पर किराएदार है, लेकिन बहू ने दुकान पर आकर हंगामा किया और उनके साथ मारपीट भी की। बहू के वकील ने हाई कोर्ट को बताया कि ये मामला खारिज कर देना चाहिए क्योंकि पुलिस ने उन्हें पहले सीआरपीसी के सेक्शन 41 ए के तहत नोटिस भेजा था, जिसका उन्होंने पालन नहीं किया ताकि इन्वेस्टिगेशन में देरी हो सके। इस मामले में जांच में कोर्ट ने पाया कि केस में पुलिस ने पति को तो सीआरपीसी के सेक्शन 41 ए के तहत नोटिस भेजा था, मगर पत्नी को नहीं भेजा, जबकि जो आरोप लगाए गए थे वो सात साल की सजा से कम के थे और बेलेबल थे। इसीलिए इस केस में कोर्ट ने पुलिस को सीआरपीसी के सेक्शन 41 ए के तहत प्रोसीजर को सख्ती से पालन करने के लिए आदेश दिया और अर्नेश कुमार केस में सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस को फॉलो करने के लिए कहा और फाइनल रिपोर्ट दाखिल करने तक आरोपी को अरेस्ट ना करने के आदेश भी दिए। जजमेंट की पीडीएफ कॉपी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।